मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 16 नवंबर 2022 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन सामान्यतः जाएगा, कुछ खास आपको परिस्थितियां देखने को नहीं मिलेंगी। कार्य क्षेत्र में जैसे चल रहा है, काफ़ी काबिल तारीफ है कि आपने इतने एफर्ट्स के बाद अपने लिए पॉजिटिविटी इंडिकेट करी है। इसी तरह से इसी परिस्थिति को और अनुकूलता के साथ आगे और विश्वास के साथ बढ़ते रहिए, आपको पॉजिटिविटी ज़रूर देखने को मिलेगी। जो लोग नौकरी चेंज करने के इच्छुक हैं उनके लिए भी परिस्थिति अनुकूल होंगी। कोई ना कोई शुभ संकेत दिन के अंत में या दो से तीन दिन के अंदर अंदर उनके सामने आने वाला है। खास तौर पे अगर आप किसी जानकार के थ्रू नौकरी चेंज करने की या सेटल होने की कंट्री से बाहर प्रयासरत हैं तो उसमें आपको पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, आज का दिन स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं को बढ़ा सकता है। मन को शांत रखना है। परिस्थितियां अनुकूल करने के लिए नकारात्मक ऊर्जा को अपने आप से दूर रखिए। साथ ही साथ कार्यक्षेत्र में आज के दिन फुल अटेंशन और कंसंट्रेशन देने की ज़रूरत है, क्योंकि छोटी सी चीज़ आपके लिए, छोटी सी गलती या छोटी सी चीज़ आज आपके लिए मेंटल टेंशन का सबब बन सकती है। साथ ही साथ छोटी मोटी स्वास्थ्य में हो रही अनियमितताओं को आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए, उस पर काम करना चाहिए। साथ ही साथ डॉक्टरी परीक्षण, निरीक्षण या अगर आपकी कोई दवा चल रही है तो उस पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। कार्यक्षेत्र में परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी। प्रमोशन की परिस्थिति आपके लिए बनती हुई नजर आएगी। पराक्रम में वृद्धि रहेगी अपर बॉसेस से, या फिर अगर मैं कहूँ <clears throat> आपके ऊपर जो अधिकारी हैं, उच्च अधिकारी हैं, उनकी तरफ से आपको प्रोत्साहन मिलेगा। आपके लिए अनुकूल परिस्थितियां कार्यक्षेत्र में अपनी प्रतिभा को दिखाने के लिए बनती हुई नजर आएंगी। साथ ही साथ पारिवारिक स्थिरता भी बनेगी। परिवार के एक महत्वपूर्ण सदस्य की तरफ से कोई विशेष राय आपको मिल सकती है, खास तौर पे निवेश करने के संदर्भ में अगर आप उसको फॉलो करते हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छी परिस्थिति कार्यक्षेत्र में भी, पारिवारिक स्थिरता में भी और आपकी मेंटल पीस में भी आपको देखने को मिलेगी। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आज का दिन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा टायरिंग, टैक्सिंग हो सकता है। मेंटल चिंताओं को कहीं ना कहीं से एक रूम मिल सकता है कि एक चिंता खत्म हुई दूसरी अराइज हो गई, एक परेशानी खत्म हुई कि दूसरी अराइज हो गई। कार्यक्षेत्र में भी आज के दिन सोच के समझ के सजग होकर चलने की ज़रूरत है। जो लोग निवेश करने से सं, के संदर्भ में सोच रहे थे, आज के दिन थोड़ा सा विचारों को होल्ड करिए, जल्दबाजी निवेश करने के संदर्भ में ना लगाइए। सोच के समझ के आगे बढ़ने की ज़रूरत है। जल्दबाजी अगर आपने करी तो आपकी परिस्थितियाँ नेगेटिव या नकारात्मक रिजल्ट्स देकर जा सकती हैं। साथ ही साथ अगर आज के दिन आपका कोई इंटरव्यू है जॉब चेंज से रिलेटेड, तो उसको सोच के समझ के पूर्ण रूप से तैयारी करने के बाद कॉन्फिडेंस लेवल को मेंटेन या बैलेंस्ड अप्रोच लेकर अटेंड करने की ज़रूरत है।
बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। परिस्थिति अनुकूल है सिंह राशि वालों, आपके लिए कोई ना कोई नई परिस्थिति आपके लिए आ सकती है। निवेश करने के संदर्भ में प्रॉपर्टी, अगर आप एक्सपेंशन प्रॉपर्टीज़ को एक्सपैंड करने के उसमें लगे हुए हैं तो आपके लिए परिस्थितियाँ अनुकूल रहेंगी। साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव भी साझा होता हुआ नजर आएगा। कोर्ट केस में अगर कोई परिस्थिति चल रही है तो उससे कोई अनुकूलता या कोई नेगोशिएट करते हुए परिस्थिति आपके फेवर में आती हुई नजर आएगी। साथ ही साथ अगर आप अपने निजी व्यवसाय को कुछ ना कुछ उसमें प्रोडक्ट ऐड करना चाहते हैं या एक्सपैंड करना चाहते हैं या किसी के साथ पार्टनरशिप करने के इच्छुक हैं तो वो परिस्थिति आपके लिए फेवरेबल होती हुई नजर आएगी। कुल मिला के आज का दिन आपके लिए परिस्थितियों को सब तरफ से बेहतर और अनुकूल करता हुआ चलेगा। इसमें कोई दो राय नहीं है कि आज के दिन आपको अध्यात्म से कुछ ना कुछ संबंधित एक्टिविटीज़ भी करनी चाहिए जो आपके मन को शांत करके जाएँ। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। <clears throat> कन्या राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपका तनाव से भरपूर हो सकता है। खास तौर पे कार्यक्षेत्र में स्थिरता बरकरार रखने में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। सारी चीज़ों को अलाइन करते करते आपको मेंटल टेंशन हो सकती है। सोच के समझ के चलने की ज़रूरत है। साथ ही साथ उन सभी तथ्यों को भी वॉच करके चलें जो आपको लगता है कि छोटी सी चीज़ आपके लिए टेंशन दे सकती है। साथ ही साथ लंबे समय से अगर आप किसी कार्य को करने के प्रयासरत हैं, जैसे कि नौकरी चेंज करने के इच्छुक हैं और आपको रिजेक्शंस मिल रहे हैं या जहां पर आप जाना चाहते हैं वहां पर अनुकूल परिस्थिति नहीं बन रही है, तो आप किसी व्यक्ति विशेष की मदद से वो रास्ता भी खुलता हुआ नजर आएगा। कुल मिला के आज के दिन सूझबूझ का परिचय देते हुए निकालने की ज़रूरत है। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी, मन आपका शांत रहेगा, पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करिए, कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा लाइए। जिस तरह से चल रहे हैं चलते चलिए, आपको सब तरफ से पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। अगर आपने कहीं से ऋण लिया हुआ है उसको रिपेमेंट करने की परिस्थिति आपके लिए पॉजिटिव होती हुई नजर आएगी। अगर आप मल्टीपल इनकम रिसोर्सेज पे आज के दिन काम करने की कोशिश करते हैं कि ये दोहरे तरफ से आप अपने आय को मैक्सिमाइज करने की कोशिश करते हैं तो वो परिस्थिति अब आपके लिए पॉजिटिव होती हुई नजर आएगी। संबंधों में भी प्रगाढ़ता आज के दिन देखने को मिलेगी। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों, आपके लिए परिस्थितियां अनुकूल हैं, मन आपका शांत है, विचारधाराएं आपकी प्रबल हैं। जिस तरह से आप चल रहे हैं चलते चलिए, आपको सब तरफ से पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। आ, साथ ही साथ अगर आप अपने ऊपर कुछ काम करना चाहते हैं, अपनी लाइफस्टाइल में कुछ ना कुछ चेंजेस लाना चाहते हैं, अध्यात्म, मेडिटेशन, योगा या कोई भी ऐसी चीज़ करना चाहते हैं जिससे आपकी परिस्थिति फॉर द पॉजिटिव या बेस्ट रीजंस चेंज हो, तो आज से आप शुरुआत कर सकते हैं। आज से बेहतरीन दिन नहीं होगा कोई। साथ ही साथ परिवार का साथ तो बना रहेगा और परिवार के साथ छोटी मोटी गेट टुगेदर भी इंडिकेटेड है। जो आपके जीवन में चल रहे छोटा मोटा जो स्ट्रेस है उसको भी आज के दिन बैलेंस करता हुआ जाएगा। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों, आज का दिन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी से भरपूर रह सकता है। कार्यक्षेत्र में रिकग्निशन मिल सकता है, प्रमोशन की परिस्थितियां बन सकती हैं, कुछ नया काम, नया प्रोजेक्ट आपके लिए पॉजिटिविटी लेकर आ सकता है। कार्यक्षेत्र में स्थिरता और बनी रहे, इसके लिए आज के दिन आपको मन शांत रखना है और सभी चीज़ों को अलाइन करते हुए जो आपने प्लान किया उसको एग्जीक्यूट करते हुए पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ने की ज़रूरत है। कॉन्फिडेंस लेवल को भी आज के दिन इंटैक्ट रखिए। रिलेशनशिप में छोटी मोटी नोकझोंक हो सकती है, उसमें आज के दिन कम्युनिकेशन को क्लियर रखने की ज़रूरत है, लेकिन फोकस अप्रोच लेकर चलें जिससे कि पॉजिटिविटी आपको सब तरफ से देखने को मिले। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि वालों, अगर सारी परिस्थितियाँ देखूँ तो आपके लिए अनुकूल होती हुई नजर आ रही है। मन आपका शांत है, साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव भी अब साझा होता हुआ नजर आएगा। आ, पिता या पिता तुल्य किसी सदस्य के स्वास्थ्य के प्रति आपको काफ़ी ज़्यादा चिंता भी हो सकती है और आज के दिन उनके स्वास्थ्य में भी थोड़ी सी दुर्बलता आ सकती है। तो आज के दिन आपको उनके स्वास्थ्य के प्रति सजग सबल रहना है और समय समय पे किसी डॉक्टर डॉक्टरी निरीक्षण या परीक्षण की ज़रूरत है तो उसको आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ आज के दिन नवीनतम परिस्थितियों पर आप विचार कर सकते हैं। बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ आपके सामने आ सकती हैं जो लंबे समय में आपके लिए प्रॉफिटेबल वेंचर साबित हो सकती हैं। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। परिस्थितियां अनुकूल हैं कुंभ राशि वालों, सामान्यतः परिस्थिति चलती रहेगी, कुछ खास नया देखने को नहीं मिलेगा। हाँ, अगर कोर्ट केस का कोई फैसला विचाराधीन है जो आपके पक्ष में आते आते रह गया है तो अब आपको न्याय मिलने की पूर्णतः परिस्थिति बनेगी। साथ ही साथ जो लोग लैंड बेचने की, प्रॉपर्टी से संबंधित सेल्स करने की, अगर प्रॉपर्टी को बेचने के लिए इच्छुक हैं तो वो परिस्थिति आपके लिए बेहतर डील लेकर आ सकती है। और बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप एक्सपेंशन करने की सोच रहे हैं तो आज से वो परिस्थिति स्टार्ट तो होती है, लेकिन उसमें 10 से 15 दिन का समय लग सकता है। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों, आपके परिवार में आज के दिन बुजुर्गों का साथ बना रहेगा, आपके ऊपर आशीर्वाद बना रहेगा, परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी, बॉसेस से भी आपको पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी, लोग आपके काम की तारीफ करते हुए भी नजर आएंगे। कुल मिला के समय अच्छा है, परिस्थितियां अच्छी हैं, अनुकूलता के साथ चलते चलिए, जैसे चल रहे हैं वैसे ही चलते चलिए, मेंटेन करिए पॉजिटिविटी, आपको सब तरफ से अच्छी सिचुएशंस देखने को मिल जाएंगी। मन को शांत रखना है, कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा होने के लिए आज के दिन अध्यात्म का सहारा आप ले सकते हैं। साथ ही साथ बुजुर्गों के सानिध्य में रहिए जिससे कि आपकी परिस्थिति और बेहतर हो सके। दिन की शुरुआत माता पिता के आशीर्वाद से या माता या पिता तुल्य किसी सदस्य के आशीर्वाद से शुरुआत करिए। साथ ही साथ कार्यक्षेत्र में आपको स्थिरता बनती हुई नजर आएगी। आज के दिन पराक्रम में भी वृद्धि होगी। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।